हाव रूफीक्स सैमसंग सी नाइन प्रो ऑटो रोटेट नोट वर्किंग प्रोब्लेम नमस्कार दोस्तों स्वागर अब सभी का तेकिराच यूटुब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि आप जो है कैसे अपने डिवाइस में ऑटो र करते हैं और उसके बाद भी दोस्तों आप यहाँ पर अपने मोबाइल को रोटेट करने के कोशिश कर रहा है रोटेशन काम नहीं कर रहा है अगर दोस्तों ऐसा कुछ भी प्रॉब्लम है आपकी डिवाइस में तो आप दोस्तों इस वीडियो को आं तक जरू देखेगा मैं आपको इस्तेब इसका सॉलुशन बताऊंगा उसके बाद जाके दोस्तों आपका जो यहाँ पर प्रॉब्लम आ रहा है फिक्स हो जाएगा ठीक है वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कि आए तो सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकोन को क्लिक करें और अगर आप उनलाइन पेसा कामा ना चाते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा और किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें ट्विटर पर फोलो करके मेसेज कर सकते हैं चलिए वीडियो शुरू करत इन था अगर तो आपको दोस्तों नेक्स्ट सॉलीशन करना होगा तो नेक्स सॉलीशन पर दोस्तों यहाँ पे आपको करना क्या है तो आप दोस्तों आपने magical button प्लिक करें recent बटन पर क्लिक करने के बाद दोस्तो जितने भी आपकी applications on है उनको आप close कीजिए क्योंकि दोस्तो कभी कबर क्या होते हैं हमारे device में जो जायरो होते हैं वो लोग हो जाते हैं तो उसके वज़े से दोस्तो यहाँ पर problem आते हैं तो आप अपने recent apps को off कर दीजिए ठीक है सारे कि सारे recent app close कीजिए close करने के बाद दोस्तों दुबारा से रिचेक करके देखे कि आपका problem सौफ हो आए या नहीं हुआ है अगर सौफ हो जाता है तो ठीक है अगर उसके बाद भी दोस्तों problem आ रहा है तो आप जाए दोस्तों आपने mobile के सेटिंग पर स्क्रॉल डाउन करते हुए दोस्तों जाए जेनरल मेनेज्टमेंट के option पर and then reset option सेलेक कीजिए और reset all setting पर जाके reset setting पर क्लिक कीजिए अपना pattern यहाँ पर बढ़ दीजे pattern password जो भी आपने सेट किया हुआ है screen lock पर उसको add करने के बाद सारे setting reset हो जाएगा तो अभी दोस्तों आपको क्या करना है on कीजिए अपना portrait mode को यानि कि auto rotate on करने के बाद दोस्तों दुबारा से check करके देखे solve हो जागा आपका problem ठीक है बाई एनी को पसे ने होगा thanks for watching